विल हेलो गाईज विलकम बाक तो आए यूट्यूब चैनल आज हम लोग लाइफ प्रॉससेस द्यास 10 का जो फोस्ट चेकर है बायलोजी का उसका फिफ लेक्षे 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 में हम लोग रांस्पोर्टेशन के बार में डिटेल में पढ़ेंगे लास्ट लेक्षे में अब को पढ़ा दिया था एक बार में रिवाइस कर लेते हैं हम लोग ने अब तक के पहले लेक्षे में नूट्रिशन रेस्पिरेशन को कवर कर लिया है और लास्ट लेक्षे में आपको एक बेसिक सा इंट्रोड़क्शन दिया था रांस्पोर्टेशन में की हूमन्स और सचलि permissions मेंrel हाए किसे धालेक्षे में अलुक हो नुट्रे रांस्पोर्टेशन होती है हम बात करेंगे बट अर बहूर हुं में प्रोसस के लिए व्लेट कराने के लिए एक होता है अब का बलें में आए he इंघंगी पाफ होता है उसे आम लोग बोलते हैं लिंग है ओके सो ट्रांस्पोटेशन इसे एक बैसिक इंट्रोट्चिन लिखे लेए हम हुमन में रांस्पोटेशन का सो देखो हुमन रांस्पोटेशन बिर्स तू सिस्टम्स ठीक है डो सिस्टम्स होते हैं कौन से कौन से होते हैं जरस्ट मैंने अभी आप लोगों को बताया तो दूसरा होता है आपका क्या होता है लिम्फ होता है उसे चीक आम इसे बोलते हैं लिम्फ ब्लड और लिम्फ आपस में इंटरकनेक्ट होते हैं जैसके से लेक्शन आप लोगों को पता चल जाएगा आप सबसे पहले हम लोग देखेंगे ब्लड के बारे में ब्लड के कुछ कॉंपोनेंट्स होते हैं ठीक है मतलब एक यूनित है उसने डिफरेंट डिफरेंट आपको यह साही चीज़े अभी आपको चार नम बताऊंगी आप लोगों क्लास नाइंथ में पढ़के आच चुके हो ठीक है इने क्लास लाइन नाइन को जो चैप्र था उसमेने डेटेल में बताया आपको ब्लड के बारे में यहां पर कोई की समझ में ना है तो एक बार आ डेटेल नेक्चर अपको जरूर मिल जाएका ठीक है तो पहला कंपोनेंट जो ब्लेट का है एक में माकर का कलर चीज़ कर लेता है तो वेरी फॉस्ट पोनेट इस यौर प्लास्मा ठीक है उसके बाद होते हैं रबीसी इस को क्या बोलते है रबीसी तो बोला चाहता है रेड वाइट ब्लेट सेल्स उसके पाद नेक्स कंपोनेंट इस यौर डबलो बीसी और डबलो बीसी को क्या बोला जाता है वाइट ब्लेट सेल्स यह तीन चीजों के बाद एक इंपोर्टेंट बच जाता है आपका क्या ब्लेट का कमपोनेंट जिसे हम लोग बोलते हैं प्लेकलेट्स ठीक है आपको यहां तक साही कि सारी चीजे समझ में आ गई है ब्लेट्स के टोटल कितने कमपोनेंट्स होते हैं ब्लेट्स के टोटल होते हैं चार कमपोनेंट्स प्लाजमा तो वेडी फर्स उसके बाद नेक्स्ट इस यौर डबलो आर्बीसी डबलो बीसी और यौर प्लेकलेट्स ठीक है अब यहां तक समझ में आ रहा हो आपको अब प्लाजमा की कुछ डिटेल्स देखें ठीक है सबस प्लाजमा की थेहोरी में आगर आपसे पूछा जाए डिफाइन प्लाजमा यह पर प्लाजमा के पाप में कुछ इंपोर्टेंट चीज़े बताईए तो आपको फुल चार चीज़े यहाद रखनी है ठीक है बहुत एजी है चार पॉइंट्स बिल्कुल समराइज में बतान वाली हूँ आप लोगों को सो यहाद को उसका प्लाजमा ओंडर होता है झाल अपरिस डी की नाइटी फॉल टिफ्रेशन होता है जीज़ा द्हान में रखनी है तीक है जैसे बलड का a यह कंपोनेंट वाटर जोकी आर प्लासपेज के अपरोक्स 92 नाइटी प्लास्मा में एक और चीज प्रेसंट होती है अब 90-92% हमने अप्रॉक्स मान लिया कि उसमें वाटर है इसके अलावा भी तो उसे कुछ पॉंपोनेंट्स होंगे तो उसका दूसर कंपोनेंट है आपका प्रोटीन जो की 6-8% है तो क्या हो गया तो क्या हो गया ऐसा मैं सोचन प्लास्मा में वाटर और प्रोटीन होता है उसके अलावा से बच जाते कुछ और मिंडरल्स तो यह हुथा आपका प्लास्मा के डिटेल जो आपको याद होनी चाहिए तो अब में एक ही कद के सारे के सारे पॉंट्स आ लिखने वाले हूं आपको भी सहन है तो हैं तो हैं जो आपको प्लास्मा के बारे में वह है तो हैं तो हैं नेक्स पॉंट जो आपको ध्रान रखना है प्लास्मा के बारे में वह है इट अब 90-92% वाटर उसके बाद लेक्स चीज क्या होगी प्रोटीज इट है अब शिक्स तो एक परसंट प्रोटीन और लास्ट चीज क्या है मैंने जो सभी बताया बाकी के बच्वी दो परसंट में क्या चीज आते हैं मिनरल्स और कुछ और सबस्टांस ठीक है और सम मिनरल्स प्लाजमा की तो यह साही डिटेल्स हो गई है ठीक है आपको समझ में आ गया होगा आएको उसके बाद रेट ब्लड सेल्स की भी कुछ उट्टीज देख नहीं है आपको आपको तो मैं असे लें फिरेज कर रहे हूं प्युक्कि हम रेट ब्लड सेल्स और ट्रॉप देख ब्लड सेल्स को इससाइट कर सकते हैं जादा कुछ हमी पता होगा आपको पता होना चाहिए आपको इनके बारे में रेज़ कर देख वहां है तो यह जाए पहली आपको पता होना ची इसका शेप वह इस दूब्लोवीसी की उसके बाद इसमें किशी दोज्स यानि किस चीज की कमी होती है, आपके, sorry, WBCs बोला रहने जो सभी, RBCs में, ठीक है, और इसमें क्यों से चीज भी होती है, तो यह तीरो चीजे आपको पता होनी चाहिए, RBC के बारे में, तो हबसे पहली चीज आपको पता होनी चाहिए, कि RBC जो है, वो बाइ-कन्विक्स शे क्लेवेज होगी यहां पर, ठीक है, आपको समझ में आ रहा है, ठीक है, तो उससे पहली चीज क्या होनी चाहिए, कि इसका, शेप कैसी होती है, बाइ-कन्विक्स, एक मिनट, यह मार्कर ढंग से काम नहीं कर रहा है, तो मैं एक बार धूसे मार्कर से लिएता है, चलो रेज से लिख लेता है, जूस चीज, जो आपका RBC सोता है, यह निकी रेड ब्लड सेल्स होता है, जब वो बड़े हो जाते हैं, बच्चे नहीं, जब वो बड़े होते ह प्रेंआ नीह कुछाлем जाता है तोcular में नुखलियस is absent and they lack nucleus मैं मैं बाइन साथ साथा तो इसमें नुखलियस तो LATER जब नावेने नीविक्ट ङस मार्मोन कहें तो चीकि छली जाती है और रिण एक और इंपर्टन चीज इस कुछ प्लास किया हीमोग्लोबिन होता है प्लाइप के ब्लड का वह आर्विस की वजह से होता है ब्लड को फिर से हाँ अर्भ ब्लेट इमोग्लोबिन जो इसका रेड इसके लिए रिस्पोशनशिबल होता है ठीक है तो नेक्स्ट इंपॉर्टिंग पॉइंट हैश्टर करके लिखेगा इट है अब इस हीमोग्लोबिन का क्या रोल होता है यह मुझे बता आप लोग को बताना होगा जिस इसको बता है वो फटा-फट से कमेंट सेक्शिय में कमेंट कीजिए और इसको नहीं पता हुए बताती हूँ ऑप्सिजिन ट्रांसपोर्ट में हेल्प करता है ओके आपको प्लाज्मा और और आर्वीसी इसके जो हैं फॉंक्शन्स पता चल गए होंगे नौब यार गइंट टॉक अबाउट जबलोबीसी इसकी कुछ आपको टाइप पढ़ानी ह कालीम होगे आपना ट्रांसब्सक्ति के इसको थोलिवी सुर्थ के तरत खेज़ें मुझे मुझे सब्सक्रान बट्रांना मुदर्णाफ के पिए आपको यहोदुआ खेवच सब्सक्राइब मरते हैं। टीक है तो अबसे पहले हम इसी क्लासिफिकेशन देख लेक है तो बेसिकली आपका और यह यह दो थाइप का होता है दवेरी फोर्स इस यह ग्रैनिलोसाइट्स अद देनेक्स इस यह ग्रैनिलोसाइट्स नेग्स में आपके बाते सारी की सारी अब देखे जो आपके टाइप है रैनिलोसाइट्स ऑर 18 थिसके आलवा भी आपके जो है हमारी डम्री डफ्लोवीशिस होगे हैं उन्हें डिफेर्न डिफर्लोवीशिस में डिवाइट करते हैं ठीक है अभी लेक्चर बहुत लंबा हो चाहेगा और आपको एक एक पहले समुझा होंगे लिखोंगे तो फटा पट से नोट कर लीजिए उसे बाद में आपके बच्चे होए जो आपके डबलो बीसी के टाइप है उन्हें फटा पट से एक बाई बोर्ट पर लिख दूँगी एंद अपसे पहले हम लोग बात करने वाल है तो इसके तीन टाइप होती है तीक है इसका स्टक्षिय कुछ ऐसा होता है और इसकी परसेटेज होती है 2.5 मतलब 2-5% के अपरोग से आपके डबलो बीसी के टेगरी में आता है मतलब जितना भी टोटल डबलो बीसी में 2-5% यह रख करता है प्लस जितनी वर्म से होने वाली जो रियक्शन से आपको बचाता है नेक्स आता है आपको बेजो फिल्स बेजो फिल्स की क्वांटिटी पहुप कम है और की सफासिफ 1% है इसका स्ट्रुक्चर कुछ ऐसा सा है आप इस त्री डॉट्स समझे कुछ याद कर लीजग को पिल्स बेजो बचाता का इस एक्वाद बार प्रिंट ब्लाक प्रिंट बना इस वाला है तो आप लोग समझे कि जहां भी तीन स्पॉट्स जिक रहे है वहां पर बात हो रहे है कि बात हो पिल्स की टीक है बपले ही 8% हो बात ब्ले करते हैं वह है इनका सिक्रीशन यानि क यह chemicals को secrete करते हैं it is very important because आप कोई जिस पता हो नहीं कि हमाई पुरी bodies में हजारो chemical reactions होती रहती है उसके बाद next रहता है neutrophils, neutrophils सबसर जादा माउंटर प्रेजन होते हैं कि 70% प्रेजन होते हैं आप इसका structure कुछ headphone type समझ सकते हो इसके बाद इनका काम क्या होता है they are phagocytes, phagocytes मतलब क्या होता है they are cell eating जानी कि यह उन साहे से इसको खाने वाले हैं जो आपको हाम करेगा they are cell eating, virus आगया, bacteria आगया तो उनको खानने का काम होता है किनका neutrophils का उसके बाद हम लोग कुछ एग्रेजनोसाइट्स की बाद काते हैं पहला एग्रेजनोसाइट्स है यहां पर आप देख सकते यह कानेक्शन वाला रोड है वह कापी लंबा है ठीक है एड्लेस लास इस यह लिंफोसाइट्स अप्रोक्स 30 तो 32% प्रेजन्ट होते हैं और यह एंडी बादी इसको बनाते हैं ठीक है अप देखो अपर न्यूट्रोफिल स्ट्रक्चर आपको कुछ ऐसा साही दिखा ही देखा है तो इससे थोड़ा सा निटे में बराऊं तो इस ट्रक्चर कुछ ऐसा होगा प्लेट्रोफिल स्ट्रक्चर के दिखने वाला आपके कोशन पेपर्स में आपको आपको यह साही चीज़े समझ में आ गई है फटा फ़र से नोट कर लीज़े इसाही चीज़े उसके बाद हम लोग प्लेट्लेक्स के बारे में बात करेंगे प्लेट्लेक्स के बारे में ठीक है तो प्लेट्लेक्स में आपको सर्फ दो पॉंट्स ज्याद रखने हैं सबसे पहला इसके यह कैसा होता है यह सेल्फ टाइड में प्लउट् Дुसा इसबसने प्लॉट्स तॉप देती हैं और वहाहां पर थे ओंपॉट्छ नहींना है आपके साथ आपके सारे के सारे ब्लाड के कंपोनेंट्स हो चुके हैं सब आपको आपकी स्क्रीन पर साइड में कुछ नाम लिख दिख रहे होंगे सबसे पहले हैं अगर किसी ने पहले सुन रखा है तो प्रीस कमें सेक्षिन में बताना कि आपको पता था कि यह नाम किसके दूसरे नाम है तो साइंटिफिक्ली हम लुक डबलु सारी आरवी सीस को यह बोलते है एलिख्रोसाइट जिनका फ्रोपर नाम है किसका है डविसी का नाम है आपका क्या लिउकोंसाइट्स a एन एक्लाज चाह्पका थ्रूंबोसाइट्स हैं वह होते हैं आपके प्लेकले यही वाले प्ले आप एक है कोश्चिन में सब्सक्राइब के बार में पूछा गया है डबलो बीसी जो या फिर लूकोसाइट सो प्लैकलेट सो या फिर थॉम्बोसाइट सो ठीक है सब्सक्राइब करता है हमारे जो बॉड़ी है उसका पंपिंग ऑर्गन है हमारा हार पंपिंग ऑर्गन आप सबको पता है जो हार्ट है वो हमारा ब्लड को पंप करता है है ठीक है तो अब हम हार्ट की हार्ट की डिटेल लिखेंगे सबसे पहले फटाब कर से साइची ज़े नोट कर लिए आप नोट कर लिया होगा जो देखो मैं आपके लिए एक रफ साहार्ट का डाग्राम बना दिया है इनो धाना सुंधर में हैं बट से बगार्ट का डागर्राम से सबसे पहले इंपटन चीज आपको पता होनी चाहिए वो यह है कि आपको है का हर एक और नाम आपको बाइध याद हो ना चाहिए ठीक नाम है so this is what your largest artery ठीक है यह आर्टी है आपकी सबसे बड़ी आर्टी जिसका नाम क्या है एरोटा अब ब्लू कलर वाला जो आपको दिख रहा है यह कौन सी वेन है यह है आपकी वेन कैवा अब मैंने सिर्फ इन दो ही आर्ट्री और वेन को नाम दिया है यहां पे और मैंने सिर्फ यही तो आर्ट्री और वेन बनाई है इसका मतलब यह हमारी लाजिस्ट आर्ट्री है और यह हमारी लाजिस्ट वेन है ठीक है हमारे हाट में इनका बहुत इंपोर्टेंट रोल प्ले होता है इसलिए आपको यह चीज़ा ध्यान रखनी है लाजस्ट आर्टरी इस अरोटा एंड लाजस्ट वेल इस यौर वेना कैवा ठीक है उसके बाद आपको यहां पे कुछ चेंबर्स के नाम चेंबर्स दिख रहे होंगे मनला कुछ आदया दूरे से बॉक्स आई होप दिख रहे है मैं इनको लेबल किया है सो सबसे पहले हम लोग नमबर वन की बारे में बात करते हैं क्या है राइट आट्रियम हम इसे राइट और बहुते हैं थीक है अब आपके अंसी आर्ट में जो नाम है वही हम उस करेंगे और यह राइट है तो इस पे साइड वाला पार्ट क्या होगा लेफ्ट आटिया यह अबने नम्बर वन और थी लेबल कर दिया है। आप नम्बर टू और नम्बर फोर की बारी है। नम्बर फोर इस यौर राइट वेंट्रिकल कि यौर जो चीज राइट में प्रेंट है चारों जम्बर्स में लकों बहुंका हमेशा अन्ण अन्ण र्एम पेंगे लेप चैंबर नैस 있기 निए र्प और लेंशा होगा चैंबर ego घर र्री जांag को साय करेंगे ठीक है इस बंद को आट फोर इस यह समझ में अरही है यह अन्ड फोर अप्जयों है कि यहां तक साइटियू समझ में आ गई है और अब मुझे बात बताएं यह जो फ्लाप्स दिख रहे हैं यह क्या है इनका काम क्या होता है इसे उपर वाले चैंबर को खोलना और बंद करना ठीक है इनका काम एक दोर की तरह होता है जब रिक्वार्मेंट होते है तब खोला ज बंद कर देते हैं इनका क्या ना में मैंने थुरह अलग कलर से प्रेशं कर देती हूं और आप लोग कंशूस हो जाओंगे इंसारी जो ट्रॉंस ब्लाक्ट मैंने बना आव स्वार्म इन पाटा है है ऑट साई है जाहें राइट साई कि वाल्प और चाहें लेडस लेक्साइ सबसे पहले चीज जो हार्ट है इसमें एक भी हड़ी प्रेजिस नहीं होती यह पूरा का पूरा मसल से बना होता है है और फार्ट पॉर्टन पॉइंट मैं इन नहीं है निया लिकों ठीक है है मैं इसाइश और और गॉन जहीं है जैश और अपर आप यह पर स्ट्रॉक्चर के लिख सकते हैं तिक है और इसके बद नेक्स चीज जो आपको ध्रान रखना है यह जो मस्कुल्स है जिसके वज़े से मस्कुलर ओर्गन बना है इन मस्कुल्स को हम लोग कार्डियक मस्कुल्स बोलते हैं तिक है आप लोग को यह सारी के सारी चीज़े समझ में आ गई होंगी पटापट से लिख लिए उसके बाद हम लोग देखने वाले हमारे हाट का पुरा प्रॉपर फॉंक्शन की कैसे ब्लड ट्रांसपोर्ट होता है ठीक है पटापट से नोट कर लो आप लिए आप लिए कॉनसे एन्युवल्स के लिए कि दर कि टेम्हाट होता है उसके बाद हम लोग बात करेंगे कि हम अपनी प्लेटलेट को कैसे मैंटेन करेंगे थीक है लिम्स के बारे में देखेंगे आपने next lecture में तब तक ये stay positive, keep studying hard, keep yourself fit and healthy and do not trouble your parents. and keep this always in mind कि अगर आपको इस आए लेक्टिस परसंद आ रहे हैं तो फटा फट से बेल जाए लाइक and do not forget to subscribe our YouTube channel. Thank you.